हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का वेलकम है नथिंग इम्पॉसिबल के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आज के इस वीडियो में हम लोग 30 अक्टूबर 2021 के जो इम्पोर्टेंट करंट अफेयर हैं उनको कवर करेंगे। और करंट अफेयर एक ऐसा टॉपिक है जो सभी एग्जामों में पूछा जाता है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हैं या one day exam, SSC, bank, PO, UPSC, किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो करंट अफेयर से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। चार से पांच क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में करंट अफेयर के पूछे जाते हैं और इसे आप डेली बेसिस पे तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, 30 अक्टूबर के जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हैं उनको देख लेते हैं। जो हमारा यहाँ पर पहला क्वेश्चन हो जाएगा उसमें पूछा जा रहा है कि हाल ही में सर्वश्रेष्ठ यात्री सेवाओं और संतुष्टि वाली मेट्रो का पुरस्कार किस राज्य के मेट्रो ने जीता है। इन चारों में से अगर आपको आंसर पता है तो आप बता भी सकते हैं। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका option number A, Delhi metro ने। हाल ही में सर्वश्रेष्ठ यात्री सेवाओं और संतुष्टि वाली मेट्रो का पुरस्कार किसने जीता है, तो दिल्ली मेट्रो ने। ये आपको याद कर लेना है। अब आइए इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसको भी जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि Delhi metro rail corporation DMRC को केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा सर्वश्रेष्ठ यात्री सेवाओं और संतुष्टि वाली मेट्रो रेल का पुरस्कार मिला है, ये आपको याद रख लेना है। देखिए सर्वश्रेष्ठ यात्री सेवाओं यानी कि यात्रियों को बहुत ज़्यादा असुविधा यहाँ पर दिल्ली मेट्रो में नहीं होती है। जो यात्री होते हैं दिल्ली मेट्रो की सेवाओं से पूरी तरीके से संतुष्ट होते हैं, इसीलिए यहाँ पर शहरी मामलों, देखिए केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा जो है यहाँ पर दिल्ली मेट्रो को जो है यह पुरस्कार दिया गया है, ये आपको याद रखना है। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि इससे केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्री हरदीप सिंह पुरी के द्वारा चौदहवें शहरी गतिशीलता भारत सम्मेलन 2021 में सम्मानित किया गया है। किसको? दिल्ली मेट्रो को, ये याद रखना है। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के एमडी डॉक्टर मुंगू सिंह ने पुरस्कार प्राप्त किया। ये पुरस्कार किसको दिया गया? दिल्ली मेट्रो को तो मिला, लेकिन किसे मिला यहाँ पर? जो दिल्ली मेट्रो के यहाँ पर एमडी है, मैनेजिंग डायरेक्टर हैं डॉक्टर मुंगू सिंह, उनको यह पुरस्कार प्राप्त हुआ, ये भी याद रख लेना है। तो आशा करता हूं क्वेश्चन का डिटेल आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टू, देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि हाल ही में भारत के किस शहर ने जीता है सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन प्रणाली वाले शहर का पुरस्कार। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, सूरत ने। ये आपका गुजरात का एक शहर है, इसे आपको याद रखना है। तो हाल ही में भारत के किस शहर ने जीता है सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन प्रणाली का पुरस्कार? तो सूरत ने जीता है, इसे आपको याद रखना है। आइए अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसको भी जान लेते हैं।
देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि केंद्र सरकार ने 29 अक्टूबर 2021 को सूरत को सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन प्रणाली वाले शहर और कोच्चि को सबसे टिकाऊ परिवहन प्रणाली के लिए सम्मानित किया है, इसे आपको याद रखना है। 2021 में यहाँ पर सूरत को सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन प्रणाली, यानी कि जो सार्वजनिक परिवहन प्रणाली है वो काफ़ी बेहतर है सूरत में, तो उसके लिए जो है इसे यहाँ पर क्या किया गया, सम्मानित किया गया, ये याद रखना है। और नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि शाहजनाबाद पुनर्विकास निगम की पुनर्विकास परियोजना के लिए दिल्ली को सर्वश्रेष्ठ गैर मोटर चालित परिवहन प्रणाली के लिए जो है पुरस्कार से यहाँ पर सम्मानित किया गया, ये याद रखना है आपको। अगले पॉइंट में मैंने यहाँ पर बताया कि केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने पुरस्कार प्रदान किया यहाँ पर, इसे भी आपको याद रखना है। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन का डिटेल आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि हाल ही में किसको महिला सशक्तिकरण के लिए ब्लैक स्वान पुरस्कार से सम्मानित किया गया इन चारों विकल्पों में से। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका option number A, Renu Gupta को जो है हाल ही में महिला सशक्तिकरण के लिए ब्लैक स्वान पुरस्कार से क्या किया गया, सम्मानित किया गया, इसे आपको याद रखना है। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसको भी जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि अक्टूबर 2021 में रेणु गुप्ता को URS media consulting P L and Asia on magazine की एक पहल the greatest brands and leader summit में महिला सशक्तिकरण के लिए ब्लैक स्वान पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ये आपको याद रखना है। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि वह Red Velvet Rock Global Commercial Brokers LLC Dubai में प्रबंध निदेशक भी हैं और इसके साथ ही साथ जो है उन्हें नवाचार पर आधारित उनके व्यावसायिक विचारों के माध्यम से समाज में बदलाव लाने में उनके योगदान के लिए जो है इनको ब्लैक स्वान से जो है सम्मानित किया गया है। महिला सशक्तिकरण के लिए ब्लैक स्वान पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया अभी हाल ही में, तो रेणु गुप्ता को है, इसे आपको याद रखना है। आइए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि हाल ही में प्रख्यात ऑन्कोलॉजिस्ट पद्मश्री से सम्मानित किस व्यक्ति का जो है अभी निधन हुआ है इन चारों में से। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका option number A, doctor M Krishnan Nair का जो है हाल ही में, जो कि प्रख्यात ऑन्कोलॉजिस्ट हैं और पद्मश्री से सम्मानित भी हैं, इनका जो है अभी हाल ही में निधन हो गया है, ये आपको याद रखना है। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसको भी जान लेते हैं। देखिए सबसे पहले पॉइंट में मैंने यहाँ पर बताया कि डॉक्टर एम कृष्ण नायर का 28 अक्टूबर 2021 को निधन हो गया था। और नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि तिरुवनंतपुरम में क्षेत्रीय कैंसर केंद्र आरसीसी के संस्थापक निदेशक के रूप में उन्हें देश में सबसे बड़े व्यापक कैंसर केंद्रों में से एक की स्थापना के लिए भी जाना जाता है। और इसी आपको और इसी जो है संस्था को जो है यहाँ पर स्थापना करने के बाद ही इनको जो है पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। कैंसर केंद्रों में से एक की स्थापना के लिए जाना जाता है, ये आपको याद रखना है। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि उन्होंने कम्युनिटी ऑन्कोलॉजी, दर्द और पैलिएटिव केयर और बाल चिकित्सा और ऑन्कोलॉजी में अग्रणी योगदान दिया है। तो ये कुछ क्षेत्र है जिनमें उनका योगदान काफ़ी प्रमुख रहा है और इसके साथ ही साथ जो है उन्हें 2001 में पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन आप सभी के लिए आने वाले एग्जाम के दृष्टि से। तो हाल ही में अभी किस ऑन्कोलॉजिस्ट का यहाँ पर जो कि पद्मश्री से सम्मानित थे उनका निधन हो गया था? तो डॉक्टर एम कृष्ण नायर का 28 अक्टूबर 2021 को निधन हो गया था, ये आपको याद रखना है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि तिरुवनंतपुरम में क्षेत्रीय कैंसर केंद्र आरसीसी के संस्थापक निदेशक के रूप में उन्हें देश में सबसे बड़ा व्यापक कैंसर केंद्र यानी केंद्रों में से एक की स्थापना के लिए भी जाना जाता है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आशा करता हूँ कि क्वेश्चन का डिटेल आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि हाल ही में देहरादून के अंदर घसियारी कल्याण योजना की शुरुआत किसके द्वारा की गई है इन चारों विकल्पों में से। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा जो है यहाँ पर देहरादून के अंदर घसियारी कल्याण योजना की शुरुआत की गई है, इसे आपको याद रखना है। अब आइए इस क्वेश्चन के जो डिटेल्स है उसको भी जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने 30 अक्टूबर 2021 को देहरादून में घसियारी कल्याण योजना की शुरुआत की, इसे आपको याद रखना है। उत्तराखंड की राजधानी क्या है? देहरादून। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि मुख्यमंत्री घसियारी कल्याण योजना का उद्देश्य पर्वतीय क्षेत्रों में रहने वाले प्रदेश की तीन लाख से अधिक ग्रामीण महिलाओं का बोझ खत्म करना है, इस योजना का पूरा उद्देश्य है, ये आपको याद रखना है। और नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि इस योजना के तहत जो है पैकेज्ड साइलेज या सुरक्षित हरा चारा उनके दरवाजे पर उपलब्ध कराया जाएगा, जिससे इन पहाड़ी क्षेत्र की जो महिलाएं बहुत पहाड़ों के ऊपर जाती थी चारे के तलाश में, वो दिक्कतें कम हो जाएंगी। ठीक है, तो आशा करता हूं कि क्वेश्चन का डिटेल आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि हाल ही में भारत के किस राज्य सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री आवास भू अधिकार योजना की घोषणा की गई है इन चारों विकल्पों में से। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका option number C, Madhya Pradesh सरकार के द्वारा जो है हाल ही में यहाँ पर आवास भू अधिकार योजना की घोषणा की गई है, इसे आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान, ये भी आपको याद रखना है। दिल्ली का कौन है? अरविंद केजरीवाल। उत्तर प्रदेश का कौन है? यहाँ पर आदित्यनाथ योगी, ये भी आपको याद रखना है। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसको भी जान लेते हैं।
देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि मध्य प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री आवास भू अधिकार योजना की घोषणा की है, ये तो आपको क्लियर है। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि इस योजना के तहत राज्य सरकार उन परिवारों को भूखंड प्रदान करेगी जिनके पास अपना घर बनाने के लिए जमीन नहीं है। यानी कि इस योजना के अंतर्गत जो मध्य प्रदेश की सरकार है उन परिवारों को भूखंड यानी कि जमीन प्रदान करेगी जिनके पास अपना घर बनाने के लिए जमीन नहीं है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि पात्र परिवारों को आवासीय भूखंड प्रत्येक ग्राम पंचायत में आबादी भूमि पर उपलब्ध कराए जाएंगे। इसके साथ ही साथ योजना के लिए पात्र होने के लिए एक परिवार में एक दंपति और उनके अविवाहित बच्चे होने चाहिए। तो इसके लिए कुछ टर्म कंडीशन है, दंपति होने चाहिए यानी शादीशुदा, और इसके साथ साथ उनके बच्चे भी होने चाहिए, और उसमें भी एक कंडीशन है कि बच्चों की शादी नहीं होनी चाहिए, यानी कि शादीशुदा नहीं होने चाहिए, बच्चे होने चाहिए जो पाँच दस साल के हों, बारह साल के हों। तो इस प्रकार की अगर फैमिली है तो उनको इस योजना का लाभ मिल सकता है। तो आशा करता हूं क्वेश्चन का डिटेल आपको क्लियर हुआ होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि विश्व बचत दिवस कब मनाया जाता है इन चारों में से। तो देखिए विश्व बचत दिवस जो है यहाँ पर 31 अक्टूबर को मनाया जाता है, लेकिन भारत के अंदर जो है यहाँ पर 30 अक्टूबर को विश्व बचत दिवस मनाया जाता है। लेकिन इंपॉर्टेंट आपको डेट ये याद रखना है, 31 अक्टूबर को पूरे विश्व भर में वर्ल्ड बचत दिवस यानी विश्व बचत दिवस मनाया जाता है। आइए अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसको भी जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि विश्व बचत दिवस हर वर्ष 31 अक्टूबर को विश्व भर में मनाया जाता है, लेकिन भारत में यह दिन हर वर्ष 30 अक्टूबर को मनाया जाता है, यानी कि एक दिन पहले जो है इसको मनाया जाता है। लेकिन इंपॉर्टेंट डेट आपको यही याद रखनी है 31 अक्टूबर। अगर भारत के संदर्भ में पूछ लिया जाए तो 30 अक्टूबर भी आपको याद रखना होगा। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि इसका उद्देश्य बचत के महत्व को बढ़ावा देना है। बचत के महत्व को बढ़ावा देने से तात्पर्य यह है कि आप जो भी पैसे कमा रहे हैं तो उसमें से कुछ पैसा आप बचत करिए, ताकि अगर आने वाले समय में कोई विकट परिस्थिति उत्पन्न हो जाती है तो आपको पैसे के लिए इधर उधर भटकना ना पड़े। आप अपने बचत से जो है अपने काम को कर सकते हैं अगर आपने सेविंग की है तो। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सभी को करना चाहिए। और इसी की जागरूकता के लिए यहाँ पर विश्व बचत दिवस जो है हर यहाँ पर 31 अक्टूबर को हर वर्ष में मनाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि इसे वर्ल्ड सेविंग डे के रूप में भी जाना जाता है, मतलब अंग्रेजी में ये आपका वर्ड है। और नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि विश्व बचत दिवस की स्थापना 30 अक्टूबर 1924 को इटली के मिलान में पहली international saving bank world society of saving banks के दौरान हुई थी। ये डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि कब इसकी स्थापना हुई थी, तो 30 अक्टूबर ये आपको याद रखना है। कब? 30 अक्टूबर 1924।
ये डेट आपको याद रखना है। इसी डेट से जो है यहाँ पर विश्व बचत दिवस की स्थापना की गई और हर वर्ष में 31 October को यह मनाया जाता है और भारत में कब मनाया जाता है? 30 October को। तो इसे भी आपको याद रखना है। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन का डिटेल क्लियर हो गया। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर एट। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि हाल ही में किस कन्नड़ अभिनेता का निधन हो गया। तो मूवी आप सभी लोग देखते हैं और साउथ इंडियन मूवी भी बहुत लोग देखते हैं, तो काफ़ी चर्चित यहाँ पर ये अभिनेता थे और इनका हाल ही में अभी निधन हो गया है। तो ये जो है आपके पुनीत राजकुमार हैं। तो कन्नड़ अभिनेता का जो हाल ही में निधन हुआ है वो कन्नड़ अभिनेता कौन है? पुनीत राजकुमार है, इसे आपको याद रखना है। अब इस क्वेश्चन के जो डिटेल्स हैं उसको भी जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने बताया सबसे पहले पॉइंट में कि कन्नड़ अभिनेता पुनीत राजकुमार का 29 October 2021 को जो है यहाँ पर निधन हो गया। अब देखिए निधन होने का कारण क्या है, 45 उम्र की एज में तो पहले इनका निधन हो गया और इसके साथ ही साथ ये जिम में वर्कआउट करने गए थे और एक्सरसाइज, एक्सरसाइज के दौरान ही जो है इनको हार्ट अटैक आया और उसके बाद से इनको हॉस्पिटल में, वहाँ के पास के हॉस्पिटल में ले गया और वहाँ पर उनकी डेथ हो गई। तो ये अभी एज उतनी ज़्यादा नहीं थी इनके मरने की, लेकिन हार्ट अटैक एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसके वजह से किसी की भी आकस्मिक मृत्यु हो सकती है, ठीक है, तो इसे आपको याद रखना है। देखिए अगले पॉइंट में मैंने बताया कि पुनीत महान अभिनेता राजकुमार के बेटे हैं, ये भी आपको याद रखना है। और 2002 की फिल्म में अपनी पहली मुख्य भूमिका के बाद प्रशंसकों के बीच वे अप्पू के नाम से प्रसिद्ध हुए। यानी कि 2002 में इनकी एक फिल्म आई थी और उसमें अप्पू के नाम से ये पहली बार प्रसिद्ध हुए थे। और इसके साथ ही साथ नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि उनकी अन्य लोकप्रिय फिल्मों में पावर स्टार है, जैकी है, राजकुमार है, मौर्य है, आरसू है, राम और अंजनी पुत्र शामिल हैं। तो काफ़ी फिल्में इन्होंने की थी और काफ़ी ये चर्चित एक्टर थे कन्नड़ के, और इनका 45 वर्ष की उम्र में हार्ट अटैक से मृत्यु हो गई, इसे भी आपको याद रखना है। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन का डिटेल आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेट दिवस कब मनाया जाता है। तो आजकल इतना जरूरी हो गया है, इंटरनेट के बिना किसी का काम नहीं चलता, चाहे बैंक हो या आपका हो, ठीक है। तो यहाँ पर इंटरनेट के बिना काम आज के वर्तमान समय में संभव नहीं है। लेकिन अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेट दिवस कब मनाया जाता है, वर्ल्ड इंटरनेट डे कब मनाया जाता है, इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। देखिए यहाँ पर हर हर वर्ष जो है 29 October को वर्ल्ड इंटरनेट डे मनाया जाता है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेट दिवस कब मनाया जाता है, तो 29 October को, ये आपको याद रखना है। अब इस क्वेश्चन की जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसको भी जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेट दिवस हर वर्ष 29 October को मनाया जाता है, ये आपको याद रख लेना है। और इसके साथ ही साथ नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि यह दिन इंटरनेट के पूर्ववर्ती यानी कि अर्पा नेट के माध्यम से 29 October उन्नीस को दो कंप्यूटरों के बीच भेजे गए पहले संदेश की वर्षगांठ के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। तो यानी क्यों मनाया जाता है ये अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेट दिवस या वर्ल्ड इंटरनेट डे? तो ये जो है यहाँ पर इस दिन जो है पूर्ववर्ती यानी कि अर्पानेट के माध्यम से 29 अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर को दो कंप्यूटरों के बीच में जो है भेजे गए पहले संदेश की वर्षगांठ के उपलक्ष्य में जो है यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेट दिवस मनाया जाता है। अब इसका फुल फॉर्म क्या होता है अर्पानेट का, इसे भी आपको याद रखना है। Advance advanced research project agency network इसका फुल फॉर्म होता है, ये भी आपको याद कर लेना है। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि जनवरी 2021 तक विश्व भर में चार दशमलव छः छः बिलियन सक्रिय इंटरनेट उपयोगकर्ता थे, जो वैश्विक आबादी के जीरो जीरो आप मत समझिए यहाँ पर, आप इस तरीके से भी आप इसे समझ सकते हैं उनसठ दशमलव पाँच प्रतिशत, ठीक है। तो यानी कि जो विश्व की कुल आबादी है उसमें से कम से कम यानी लगभग कह लीजिए कि साठ प्रतिशत ऐसी आबादी है जो आज के समय में इंटरनेट का इस्तेमाल करती है। और इसके साथ ही साथ आने वाले कुछ समय में ये जो परसेंटेज है वो और भी ज़्यादा बढ़ सकता है, सत्तर परसेंट से भी ऊपर जा सकता है, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि क्वेश्चन का डिटेल आपको क्लियर हो गया होगा और अच्छे से समझ में आया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टेन और ये हमारा वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि हाल ही में भारत के किस मानवयुक्त महासागर के मिशन को लॉन्च किया गया है। इन चारों विकल्पों में से अगर आपको आंसर पता है तो बता सकते हैं। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर है वो है समुद्रयान। हाल ही में भारत के किस मानवयुक्त महासागर के मिशन को लॉन्च किया गया है तो समुद्रयान को लॉन्च किया गया है। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसको भी जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने 29 अक्टूबर 2021 को चेन्नई में भारत का पहला मानवयुक्त महासागर मिशन समुद्रयान लॉन्च किया। यानी कि मानवयुक्त यानी मानव जो है यान के माध्यम से समुद्र के गहराइयों में जाकर यहाँ पर जानकारियों को इकट्ठा करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मानवयुक्त महासागर मिशन जो है समुद्रयान को लॉन्च किया गया है, इसे आपको याद रखना है। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि भारत अंडर वाटर व्हीकल वाले संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, जापान, फ्रांस और चीन जैसे देशों में शामिल हो गया। यानी कि ये देश पहले से ही जो है इस प्रकार के कार्यों को अंजाम देते थे, इस प्रकार के यान के माध्यम से नीचे जाकर रिसर्च कार्य करते थे, समुद्र की लाइफ कैसी, ओशियन की लाइफ, लेकिन अब भारत भी इसमें शामिल हो चुका है। अगले पॉइंट में हमने बताया कि यह 1000 और 5500 मीटर की गहराई पर स्थित निर्जीव संसाधनों के गहरे समुद्र में अन्वेषण करने में मदद करेगा। यानी कि खोज करने में 1000 से आप कह लीजिए 1000 और 5500, पाँच हज़ार पाँच सौ मीटर की गहराई पर स्थित जो निर्जीव संसाधन है उन उनके बारे में यहाँ पर क्या होगा, अन्वेषण करने में ये जो यान है, समुद्र यान है, वो मदद करेगा। तो आशा करता हूँ कि क्वेश्चन का डिटेल आपको क्लियर हो गया होगा और अच्छे से समझ में आ गया होगा। और किसी भी क्वेश्चन को लेकर अगर आपको डाउट होता है, यानी इन 10 प्रश्नों को लेकर, यानी इनमें से किसी भी क्वेश्चन के साथ अगर आपको डाउट होता है, कुछ समझ में नहीं आता, तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और वीडियो कैसा लगा इसके बारे में भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, आपके एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन और अप्रिसिएशन मिलता है, लगता है कि आप हमारी वीडियो को देखते हैं और हमें इसी प्रकार से कंटिन्यूअस वीडियो आपको प्रोवाइड करती रहनी चाहिए, क्योंकि आपके लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लाइक के साथ जो है वीडियो को शेयर कर सकते हैं मैक्सिमम दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी इस वीडियो से हेल्प मिल जाए, क्योंकि जो कुछ हम आपको प्रोवाइड करते हैं सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। और इसके साथ ही साथ करंट अफेयर की मैं पीडीएफ भी आपको ग्रुप में प्रोवाइड करता हूं, तो अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन किया तो वहां पर ज्वाइन करिए और आप करंट अफेयर की पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा टेलीग्राम ग्रुप का, वहां से आप जो है पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब करके उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है उसको आप प्रेस कर लीजिएगा, तभी इस वीडियो की नोटिफिकेशन यानी कि इस चैनल पे अपलोड की जाने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो पाएगी। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण करंट अफेयर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।